अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। आगे क्या होने वाला है कि नए अंक में आज बात होगी लंदन और न्यूयॉर्क पर परमाणु हमले कैसे गिराए जा सकते हैं, आखिर क्यों इन देशों पर परमाणु हमला होने की बात कही गई है। तो आज के एपिसोड के साथ मैं हूं आपके साथ शेखर त्रिपाठी और अब आरंभ करते हैं हम आज का अपना नया एपिसोड। रूस और यूक्रेन युद्ध में महीनों की लड़ाई के बाद अब एक नया मोड़ आ गया है। यूक्रेन की सेना ने रूस के अंदर करीब 10 किलोमीटर तक घुसपैठ कर ली है और 1000 किलोमीटर के क्षेत्र पर अपना कब्जा जमा लिया है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद ऐसा पहली बार हो रहा है कि रूसी क्षेत्र पर शत्रु देश की सेना का कब्जा हुआ है। इसके बाद से रूसी सेना काफी दबाव में आ गई है और अब वह जवाबी पलटवार करने जा रही है। इस बीच रूस में अब यह मांग हो रही है कि पुतिन सरकार ब्रिटेन के लंदन शहर और अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर पर परमाणु हमला कर दे। रूसी रक्षा विशेषज्ञ स्टानिस्लाव क्रापविनिक ने हाल में ही कहा कि मास्को पहले से ही उत्तर अटलांटिक संधि संगठन या नाटो से युद्ध कर रहा है और इसका जवाब पश्चिम देशों के लंदन और न्यूयॉर्क जैसे शहरों पर परमाणु बम गिराकर देना चाहिए। अमेरिकी सेना में अधिकारी रह चुके रूसी अमेरिकी मूल के क्रॉपविनिक ने एक मीडिया कार्यक्रम में कहा कि अमेरिका रूस का दुश्मन है और रूसी जनता को नष्ट करना चाहता है। क्रॉपिवनिक अब अमेरिका छोड़कर रूस में रहते हैं। क्रापिवनिक ने कहा कि अमेरिका इंसान नहीं बल्कि एक पशु है। उनका ये बयान ऐसे समय पर आया है जब रूसी राष्ट्रपति पुतिन यूक्रेन में युद्ध छेड़े हुए हैं। फरवरी 2022 में आरंभ हुई ये लड़ाई अब एक संकटग्रस्त मोड़ पर आकर के खड़ी हो गई है। इस युद्ध के कारण से यूरोप में दूसरे विश्व युद्ध के बाद सबसे बड़ा शरणार्थी संकट भी आरंभ हो चुका है। रूस से निपटने के लिए नाटो देशों, अमेरिका, ब्रिटेन आदि ने कई अरब डॉलर के हथियार और राजनयिक समर्थन यूक्रेन को दिया है। यूक्रेन ने इन्हीं हथियारों के बल पर रूस के 1000 किलोमीटर इलाके पर अपना कब्जा अब जमा लिया है। इससे रूस बहुत भड़क गया है। क्रापिवनिक ने कहा कि अगर हम इस युद्ध को समाप्त करना चाहते हैं तो हमें यूक्रेन की सेना को ही पूरी तरह से समाप्त करना होगा। हमें उसे हराना नहीं है, बल्कि यूक्रेनी सेना का पूरा का पूरा विनाश करना है। उन्हें बंदी भी नहीं बनाना चाहिए, उनकी लाशें बिछानी चाहिए और लाशों का पहाड़ बनाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा है कि रूस पहले से ही नाटो के साथ युद्ध में है, उन्हें या तो एक विकल्प दो या फिर परमाणु हमले के लिए आगे बढ़ो। इससे पहले 6 अगस्त को यूक्रेन की सेना ने रूस के कुर्स्क इलाके पर हमला कर दिया था और 1000 किलोमीटर के क्षेत्र पर कब्जा जमा लिया था। कुर्स्क क्षेत्र में ही रूस का परमाणु ऊर्जा केंद्र है और यहां से बड़े पैमाने पर बिजली पैदा की जाती है।
शनिवार को रूस के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने आरोप लगाया कि यूक्रेन की सेना इस परमाणु बिजली केंद्र को निशाना बनाने जा रही है। क्रोपिवनिक ने भी इस खतरे को दोहराया है और कहा है, ये हमला परमाणु सामग्री के साथ किया गया है और रूस की जमीन पर रिएक्टर के अंदर परमाणु धमाका करने का प्रयास किया जा रहा है। यह सीधे उकसावे की कार्रवाई है और कीव को धरती से समाप्त करने की अब जरूरत आ गई है। इसने रणनीतिक परमाणु बम की सीमा को पार कर लिया है। ये एक खुला युद्ध है और इसके उत्तर में एक अमेरिकी शहर या फिर ब्रिटेन के लंदन शहर को धरती से अब मिटाना आवश्यक हो गया है, जो कि यूक्रेन को हथियार दे रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि पहले न्यूयॉर्क में परमाणु धमाका करना चाहिए और उसके बाद वॉशिंगटन पर हमला करना चाहिए। बता दें कि रूस के पास सबसे अधिक कुल 5580 परमाणु बम हैं और अमेरिका की बात करें तो उसके पास 5044 एटम बम हैं। पुतिन के दोस्त बेलारूस के तानाशाह भी यूक्रेन के ताजा हमले के बाद परमाणु युद्ध की आशंका व्यक्त कर चुके हैं। यूक्रेन ने 6 अगस्त को रूस पर आक्रमण किया और तब से उसके दर्जनों शहरों पर कब्जा जमा लिया है। यूक्रेन ने करीब 1150 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर कब्जा जमाया है। उनको इसमें आश्चर्यजनक सफलता भी मिली है। अब यूक्रेन के सैनिक रूस के अंदर 35 किलोमीटर तक पहुंच चुके हैं। बेलारूस के राष्ट्रपति ने यूक्रेन के साथ अपनी सीमा पर लगभग एक तिहाई सैनिकों को तैनात करते हुए अब परमाणु युद्ध की चेतावनी भी दे दी है। बेल्टा स्टेट न्यूज एजेंसी के अनुसार बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने रविवार को कहा कि उन्होंने यूक्रेन सीमा पर 60,000 से अधिक सैनिकों को तैनात किया है। रूसी राष्ट्रपति पुतिन के सबसे अहम सहयोगी लुकाशेंको ने रूस के कुर्स्क में यूक्रेनी सेना के कब्जे पर बोलते हुए उन्होंने ये बात कही है। यूक्रेनी सेना ने 6 अगस्त को रूसी क्षेत्र में घुसपैठ की थी और इसके बाद से पुतिन की सेना के हाथ से काफी सारा क्षेत्र बाहर चला गया है। अलेक्जेंडर लुकाशेंको की अब एक तिहाई सेना दक्षिणी सीमा पर तैनात है। उन्होंने नाटो को भी सीधी धमकी देते हुए कहा है कि यूक्रेन कुर्स्क में आगे बढ़ा है, अगर पश्चिमी गठबंधन ने यूक्रेन का समर्थन करने के लिए सेना भेजी तो फिर एक बड़ा युद्ध छिड़ जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि यूक्रेन तो रूस को हरा नहीं पाएगा, ऐसे में पश्चिम और नाटो उसके साथ आ सकते हैं। अगर नाटो सेना को यूक्रेन भेजता है तो फिर इससे तीसरा विश्व युद्ध आरंभ हो जाएगा। लुकाशेंको ने कहा कि नाटो और पश्चिम की दखल का रूस बेहद सख्त तरीके से जवाब देने वाला है। उन्होंने कहा कि अगर युद्ध बढ़ता है तो फिर परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करना उनकी एक व्यवस्था बन जाएगी और इसमें रूस की प्रतिक्रिया तत्काल होगी और भयानक होगी। नाटो देश भी इसे समझते हैं और हम भी इसे समझते हैं, इसीलिए हमें बातचीत की मेज पर बैठने की आवश्यकता है।
लुकाशेंको ने कहा कि पोलैंड से बेलारूस पर हमला करना नाटो का सपना था, क्योंकि गठबंधन अपनी सीमाओं को बढ़ाना चाहता है। लुकाशेंको का दावा है कि उसने अपने साठ हजार मजबूत सशस्त्र बलों में से एक तिहाई को यूक्रेन की सीमा पर भेज दिया है। उन्होंने ये भी दावा किया है कि यूक्रेन ने बाढ़ के दूसरी ओर एक लाख बीस हजार की सेना भी खड़ी कर ली है। बेलारूस के शासक की टिप्पणी का यूक्रेन ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया है। यूक्रेनी सीमा सेवा के प्रवक्ता एंड्री डेमचेंको ने रविवार को यूक्रेनी सीमा सेवा के प्रवक्ता एंड्री डेमचेंको ने रविवार को यूक्रेनी मीडिया आउटलेट उक्रेन्स्का प्रावदा को बताया कि बेलारूस के साथ सीमा पर स्थिति अभी अपरिवर्तित बनी हुई है। तो दर्शकों, आप देख सकते हैं कि अगर रूस का 1000 किलोमीटर का क्षेत्र अगर यूक्रेन ने कब्जा जमा लिया है तो आपको क्या लगता है कि क्या रूस हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेगा? और ऐसी स्थिति में अब जो परिस्थिति दिखाई दे रही है वो पूरी तरह से अब परमाणु युद्ध की तरफ दिखाई दे रही है। ये पूरी की पूरी जो प्रक्रिया चल रही है ये परमाणु युद्ध में परिवर्तित होती दिख रही है। और तीसरा विश्व युद्ध जिसकी अंतिम तिथि बार-बार दी जा चुकी है, लेकिन अभी लगता है जैसे इसे कोई अदृश्य शक्ति टाल रही है, क्योंकि इजराइल और ईरान युद्ध में भी अभी बार-बार बात बढ़ती है और वो फिर पीछे हट जाते हैं। लेकिन रूस और यूक्रेन का युद्ध अब निर्णायक मोड़ पर इसलिए आ गया है कि अब इस युद्ध को लगभग पौने दो वर्ष हो रहे हैं और ये युद्ध यूक्रेन बिना नाटो देशों, यूरोपीय देशों और अमेरिका के समर्थन के बिना वो नहीं लड़ सकता था। लेकिन अब जबकि 1000 किलोमीटर का जो क्षेत्र है रूस का, उस पर अगर यूक्रेन ने अपना कब्जा जमाया है तो फिर यहां पर यह बात बहुत गंभीर हो गई है। और अब जो रूसी राष्ट्रपति पुतिन हैं वो अब परमाणु युद्ध का प्रयोग करेंगे, क्योंकि आप वैसे भी देखें कि ये जो परमाणु बम बनाए गए हैं या परमाणु हथियार जो बनाए गए हैं, ये इसीलिए बनाए गए हैं कि इसके भय के कारण कोई भी देश जो है उनके देश के अंदर हमला ना करे। लेकिन अगर ये भय ही समाप्त हो जाएगा तो फिर परमाणु बम बनाने का जो प्रयोजन था वो भी समाप्त हो जाएगा। और कोई भी देश जब इस तरह का भय आपके अंदर उत्पन्न होता है, लेकिन जब आप उस भय से भयभीत नहीं होते हैं, तो फिर उसके पास अंतिम विकल्प बचता है कि फिर उस भय को वो वास्तविकता में बदल दे। अब रूस के राजनयिक और रूस के बहुत सारे लोगों के दबाव में आकर के पुतिन को हो सकता है कि ये परमाणु हमला करना पड़े, क्योंकि अब जो है रूस की फजीहत संसार भर में होने लगी है। और रूस की अगर सेना को यूक्रेन की सेना अगर पीछे कर रही है और 1000 किलोमीटर तक यूक्रेन की सेना आगे बढ़ गई है, तो इससे रूस की शक्ति भी कहीं संसार में कमतर होती हुई दिख रही है। तो ऐसी स्थिति में अब रूस को अपने अस्तित्व को बचाने के लिए परमाणु बम का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि अब इसमें रूस ने अभी तक जितने भी हथियारों का प्रयोग करना था इस युद्ध में वो सारे कर चुका है। और अभी अभी हमें एक जो समाचार प्राप्त हुआ है उसके अनुसार रूस के पास अब जो है गोला बारूद की भी कमी हो गई है, क्योंकि दो वर्ष से ये युद्ध चल रहा है और अब इस समय रूस के पास गोला बारूद की कमी हो गई है। और अगर गोला बारूद की कमी हो जाती है तो फिर युद्ध को आगे बढ़ाना जो है बहुत ही एक मुश्किल काम होगा। इसीलिए हो सकता है कि अब जब हथियारों की भी कमी पड़ रही है और एक परमाणु हथियार जो कि बना करके रखा गया है, इसीलिए बना के रखा गया है कि आवश्यकता पड़ने पर उसका प्रयोग किया जाएगा, तो अब गोला बारूद भी समाप्त हो रहे हैं और रूस के पास जो पारंपरिक हथियार है जिससे वो अभी तक ये युद्ध लड़ रहा था वो भी समाप्ति की कगार पर हैं। तो अब रूस के पास अंतिम विकल्प यही बचता है कि वह परमाणु हमला करे और इसके लिए जो उस पे दबाव है वो यूक्रेन पर तो दबाव रहेगा ही परमाणु हमला करने का, लेकिन इसके साथ ही साथ वो अमेरिका और ब्रिटेन पर भी हमला कर सकता है, क्योंकि अगर रूस जो है यूक्रेन पर सिर्फ हमला करता है तो इससे बात नहीं बनेगी, क्योंकि फिर अमेरिका इसका पलटवार करेगा, ब्रिटेन भी इसका पलटवार करेगा। तो रूस अब ऐसी कोई स्थिति नहीं छोड़ेगा जिसमें कि उस पर पलटवार हो जाए। पलटवार तो उस पर होगा, लेकिन इससे पहले ही रूस जो है अपना दांव फेंक देगा। अब हम ये बात आपको किस लिए कह रहे हैं और इसकी समय सीमा क्या हो सकती है, ये आज ही हम बताएंगे अपने दूसरे एपिसोड में, जिसमें हम बताएंगे कि आपको दोनों देशों के बीच यानी रूस और अमेरिका के बीच एक समझौता हुआ था, वो समझौता भी अब समाप्त होने के कगार पर है और शायद यही कारण रहा है कि ये समझौता अगर पहले समाप्त हो जाता तो रूस की सेना अमेरिका पर परमाणु बम का प्रयोग कर देती। तो आखिर क्या ये समझौता हुआ था और अब इस समझौते के समाप्त होने के बाद रूस के पास कितने विकल्प होंगे परमाणु हमला करने का, इसके लिए आपको देखना होगा हमारा अगला एपिसोड। तो देखते रहिए आज का हमारा ये आगे क्या होने वाला है कि तीन एपिसोड, जिसमें एक एपिसोड हम आपको बांग्लादेश पर दिखा चुके हैं, दूसरा एपिसोड ये हो गया और तीसरा एपिसोड भी हम आपको शीघ्र प्रस्तुत करने जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हम बहुत ही शीघ्र भविष्यवाणियों का एक नया कार्यक्रम आरंभ करने जा रहे हैं, जिसमें हम बहुत ही एक तरह से नए प्रकार की विषय वस्तु आपको दिखाने जा रहे हैं। आपको वो रोचक तो लगेगा ही, ज्ञानवर्धक भी लगेगा। एक बात हम आपसे अनुरोध करना चाहेंगे कि भविष्यवाणियों से भयभीत होने की आवश्यकता नहीं। जैसे आप संसार भर की सारी जानकारियों को देखते हैं, समझते हैं, लेकिन उस पर बहुत गंभीर नहीं होते हैं, तो इस पर भी बहुत गंभीर होने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन सावधान अवश्य रहें, क्योंकि जब विश्व युद्ध आरंभ होगा तो उससे भारत अछूता नहीं रहेगा। और ऐसी स्थिति में आपको अपने देश की, आपको अपने समाज की, अपने परिवार की और अपनों की सुरक्षा करना आपका प्रथम दायित्व होगा। तो सावधान रहने में कोई बुराई नहीं होती है। सावधान रहना और सावधान करना ये भी कोई अपराध नहीं है। सावधान करने का कार्य हम कर रहे हैं, सावधान रहने का कार्य अब आपको करना है। तो इसी के साथ हमें अब अनुमति दें। यदि आपको चैनल का कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।